newspaper की कॉस्ट होती है पंद्रह से बीस रुपए और ये बात करें सिर्फ और सिर्फ प्रिंटिंग कॉस्ट की। Now the point being sir, आपके घर पे वो चार या पांच रुपए में कैसे आता है, इस बात को अच्छे समझते हैं। सो आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है जतिन डेम्बला और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं आज के सेशन में newspaper की मार्केटिंग और उसके बारे में, business model के बारे में इन डेप्थ। देखिए, समझने की कोशिश करते हैं। अपना जो newspaper आपके घर में आता है, किसी भी कंपनी का आता है, डजेंट मैटर, वो बहुत सारे पेजेस का होता है, अराउंड अराउंड चौबीस से बत्तीस पेजेस का होता है, दो या तीन सेशंस में आता होगा। अब एक बात समझते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे हमने आर्टिकल्स रिसर्च करी इसके ऊपर, तो अपन रफली कॉस्टिंग मानते हैं पंद्रह रुपए से तीस रुपए तक की कॉस्टिंग आती है सिर्फ और सिर्फ प्रिंटिंग की और पेपर मटेरियल की। यहाँ पे सबसे पहला थॉट प्रोसेस आपके दिमाग में आएगा कि अगर कॉस्टिंग पंद्रह से बीस रुपए तीस रुपए है तो भैया मेरे घर में चार या पांच रुपए का कैसे आता है। मजे की बात यह है कि जो आपके घर पे चार या पांच रुपए का newspaper आ रहा है वो सिर्फ और सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन कॉस्ट है, मतलब पेपर के ऊपर तो आपसे एक रुपए भी चार्ज किया ही नहीं जा रहा है। सोचो, अभी तक अपन ने बात करी सिर्फ और सिर्फ प्रिंटिंग की, पेपर की, जो इतना बड़ा ऑफिस लेके बैठे हैं, जो इतना सारा स्टाफ लेके बैठे हैं, जो इतना मैनेजमेंट कर रहे हैं, जो बाकी सारी चीजें होती है, क्या उसके बारे में हम लोगों ने एक बार भी डिस्कस किया? तो आंसर है नहीं। वो कॉस्ट भी तो होती है। अब आप सोच के देखो, कोई इंसान टाइप कर रहा होगा, उसकी कॉस्ट है, डिजाइनिंग बना रहा होगा, डिजाइनर बैठा होगा, उसकी मार्केटिंग हो रही होगी, पूरा मैनेजमेंट हो रहा होगा, कोई ना कोई सीईओ लेवल पे बैठा हुआ होगा, सीएफओ लेवल पे बैठा होगा। इन सबका पैसा आता कहां से है? तो सबसे पहले एक चीज को अपन क्लियर कर लेते हैं, क्या वो पैसा आप बियर कर रहे हो? नहीं, आप जो चार पांच तीन रुपए जो भी आप दे रहे हो वो पैसा सिर्फ और सिर्फ डिस्ट्रीब्यूशन का दे रहे हो। डिस्ट्रीब्यूशन मतलब क्या? आपके घर पे जो सुबह सुबह पेपर फेंक के डालने आता है उसकी जो कमाई है वो आप मान लो आप देते हो, तीन चार रुपए जो है उसको जाता है। रीजन समझो, एक आदमी एक महीने में कितने ही घर पे बेच देगा ये आप समझ पाओगे। तो यहाँ पे बहुत ज्यादा पैसा उन्हें भी नहीं बच रहा है, बहुत सारे लोग लगे हुए रहते हैं। तो newspaper का जो आप पैसा दे रहे हो वो जा रहा है डिस्ट्रीब्यूशन में। अब अगर समझोगे तो कंपनी से newspaper फ्री में यानी जीरो रुपए में बाहर हो रहा है। तो अब कंपनी कैसे कमा रही है, इस चीज को समझने की कोशिश करते हैं। देखो, newspaper की कॉस्ट है, उसके बाद ऑफिस की कॉस्ट है, मैनेजमेंट की कॉस्ट है, सारी कॉस्टों को कंपनी रिकवर कर रही है सिर्फ और सिर्फ advertisement से। advertisement से कैसे रिकवर कर रही है आप सोचो, जो फ्रंट पेज होता है newspaper का वो लाखों रुपए का बिकता है। रफली अगर छोटे पेपर पे जाओगे तो पांच से दस लाख रुपए फुल साइज पेपर बहुत आसानी से जाता है। यहां पर ये बात कर रहे हैं अपन नॉर्मली, मान लो जेई का रिजल्ट आया या किसी भी एग्जाम का रिजल्ट आया, तो सारे के सारे कोचिंग वाले क्या चाहेंगे, मेरा फर्स्ट पेज पे हो, मेरा फ्रंट पेज पे हो, मेरा फ्रंट पेज पे हो। इस मोमेंट पे क्या रेट बढ़ जाएंगे? ऑब्वियसली। क्या अगर आप यहाँ पे देखने जाओगे, मान लो इलेक्शन आ रहे हैं, किसी भी स्टेट में इलेक्शन आ रहे हैं, तो उस समय क्या रेट बढ़ जाएंगे? हाँ। तो मतलब newspaper वाले कमा कैसे रहे हैं? newspaper वाले कमा रहे हैं सबसे पहली चीज जो डायरेक्ट advertisement आपको दिख रही है।
अब ये तो सिक्के का एक पहलू है, क्योंकि आप एक बात समझो, news का काम इंसान को मैनिपुलेट करना भी होता है, यानी news चैनल आपको सबसे ज्यादा मैनिपुलेट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हम ट्रस्ट करके उसे देखते हैं। अब मान लो आपको एक आर्टिकल देखने को मिलता है कि यार दुनिया का सबसे अच्छा फाइनेंशियल चैनल तो जतिन डेम्बला वाला नेम के नाम का चैनल है। अब आपके बोलोगे अरे वाह यार, मैं भी जल्दी से जाता हूँ सब्सक्राइब कर लेता हूँ, अभी तक नहीं किया तो कर लो, है ना। तो <laughs> तो जल्दी से मैं भी जाता हूँ सब्सक्राइब वगैरह कर लेता हूँ, सारी वीडियो देख लेता हूँ। ये आपने भी किया। अच्छा सुनो, ये आपको एज अ news मिल रही है, एज अ advertisement नहीं मिल रही है। यहीं पे ही सारा का सारा गेम है। मतलब पहला रेवेन्यू आया पूरा का पूरा advertisement से, दूसरा रेवेन्यू आया जो advertisement दिखाई नहीं जाती है, news की तरह दिखाई जाती है, उससे बहुत बार advertisement न दिखाने के भी पैसा मिलता है। मतलब पूरी की पूरी news इंडस्ट्री जो है वो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ डिपेंडेंट है आपके advertisement के ऊपर। अब यहाँ पे एक छोटी सी बात कहना चाहूंगा, ये बात सिर्फ और सिर्फ अपने newspaper की नहीं हो रही है, ये सारी की सारी बात आपके news टीवी चैनल्स की भी हो रही है। सभी पूरी की पूरी इंडस्ट्री जो है advertisement के ऊपर डिपेंडेंट है। यहाँ पे सिर्फ एक चीज समझने की कोशिश करना, लोग इतना पैसा advertisement के ऊपर क्यों खर्चा कर रहे हैं, newspaper के ऊपर क्यों कर रहे हैं? क्यों? क्योंकि newspaper advertisement को तो ट्रैक भी नहीं किया जा सकता। लॉजिक को पकड़ो, जब आपके पापा, आपकी मम्मी, आपके घर में दादाजी दादाजी जो भी हैं, जब वो लोग newspaper पढ़ते हैं तब वो सिर्फ और सिर्फ newspaper पढ़ रहे हैं। मतलब newspaper वाले पढ़ने वाले जो लोग हैं वो एक ऐसा सेगमेंट है जो डेडिकेटेड सिर्फ और सिर्फ उस समय news पढ़ रहा होता है, तब जाके अगर उन्हें एड दिखती है तो वो जल्दी क्लिक भी होती है। ये उनके लिए एक बहुत ज़्यादा फायदेमंद वाली बात है। ऑल दो ऐसा बहुत बार माना गया है, इससे बहुत सारे आर्टिकल्स भी अवेलेबल है कि बहुत जल्दी जो है newspaper पूरी तरह से रिप्लेस होने वाले हैं। बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे आर्टिकल्स अवेलेबल हैं, जब रिप्लेस होंगे तब होंगे। आज की बात यह है कि भैया आपको फ्री में newspaper मिल रहा है, रद्दी मिल रही है, जिंदगी के मजे लो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। अलॉन्ग विद it हम Telegram पे फ्री में आपके लिए news लेके आते हैं, तो प्लीज उस news को देख लेना।